असलाम अलेकूम वेवर्स आज का जो हमारा टॉपिक है वो है डिफरेंस बिट्वीन आडिबल साउंड और डाइगनोस्टिक सोनोग्राफि यूमेन कें जनली हीर फॉर्म 20 हर्ट्स टू 20 किलो हर्ट्स कि जो इनसान हैं वो 20 हर्ट्स से लेके 20 किलो हर्ट्स तक की जो अवास होती है उसको जो है वो सुन सकते हैं कि वो साउंड जिसकी फ्रिक्वेंसी 20 हर्ट्स से लेके 20 किलो हर्ट्स तक होती है उसको जो है वो इनसान सुन सकते हैं Ultrasound differs from the audible sound only in its high frequency Enhance the name Ultrasound कि जो Ultrasound है वो audible sound से सिर्फ और सिर्फ उसका जो main difference है वो यही है कि Ultrasound जो है उसकी उसमें जो frequency यूज होती है वो high होती है जब कि जो audible sound होती है इसकी जो frequency होती है वो काम होती है Diagnostic Sonography generally operates at the frequency of 1 to 20 MHz कि जो Diagnostic Sonography है जो हम use करते हैं diagnosis के लिए उसमें जो sound की जो frequency use होती है वो होती है 1 to 20 MHz तो यहां तक था viewers इमीद है आपको मेरी वीडियो यह अच्छी लगी होगी इंशाला मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अलाँ आफेज